हाई डियर फ्रेंड्स, मेरा नाम है रॉबर्ट सिंह एल और मैं हूँ L C D L E D trainer. So अभी आज का जो टॉपिक होने वाला है वो होने वाला है USB सेक्शन के ऊपर कि एक USB सेक्शन के अंदर मतलब USB जो हमारा USB पोर्ट होता है वो किस तरह से हमारे एलईडी टीवी के अंदर काम करता है, क्या उसकी वर्किंग प्रिंसिपल रहती है और साथ ही साथ ये भी जानेंगे कि क्या उसके अंदर प्रॉब्लम आती है और किस तरह से उस प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट किया जाता है। सो, मैं आप लोगों के लिए जो वीडियो बनाता हूँ उस वीडियो में एक चीज़ का बेहद ध्यान रखता हूँ कि जो भी मैं आप लोगों के लिए वीडियो लेके आऊँ उस एक ही वीडियो में आपको पूरा कंसेप्ट क्लियर हो जाए और आपको किसी और अन्य वीडियो देखने की ज़रूरत ना पड़े। तो इस चीज़ का मैं बेशक ध्यान रखता हूँ और आप लोगों से बदले में ये चाहता हूँ कि यदि आप लोग वीडियो को देख रहे हैं तो फिजिकली मौजूद रहने के साथ साथ आप मेंटली भी मौजूद रहें, तभी आपको टॉपिक अच्छा समझ में आएगा और एक बार यदि आपने समझ लिया तो आपको दोबारा किसी वीडियो को देखने की ज़रूरत नहीं है। तो फिलहाल देर न करते हुए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं और जानते हैं कि कैसे USB सेक्शन काम करता है। तो देखिएगा USB के अंदर क्या क्या प्रॉब्लम हमें सबसे पहले देखने को मिलती है। सबसे पहले प्रॉब्लम के ऊपर बात करेंगे। तो यहाँ पर प्रॉब्लम लिखा हुआ आपके सामने, यहाँ पर प्रॉब्लम आता है हमें USB not working, USB काम नहीं करेगा। कस्टमर आएगा आपसे कहेगा कि भाई हमारा एलईडी टीवी के अंदर USB नहीं चल रहा, और साथ ही साथ एक एरर आ जाता है स्क्रीन पे कभी कभार USB not recognised का एरर आता है। तो ये एरर भी आपको अगर देखने को मिलता है तो वो भी USB का ही दिक्कत है। साथ ही साथ कभी कभार USB कनेक्ट होती है, कभी डिस्कनेक्ट हो जाती है। तो ये तीन बेसिक प्रॉब्लम हमें देखने को मिलता है USB सेक्शन के अंदर और USB से रिलेटेड। तो इन प्रॉब्लम को कैसे सॉर्ट आउट करेंगे, किस तरह से USB सेक्शन को चेक करेंगे, ये जानते हैं। और फिलहाल ये बता देने से पहले आप लोगों को ये चीज़ बता देना चाहता हूँ कि यदि आप लोग किसी भी कोर्सेज को करने में इच्छा रखते हैं, जैसे laptop, LED TV, printer, CCTV, fridge, washing machine, AC, e vehicles, इस प्रकार की अगर यदि आप लोग कोर्स करना चाहते हैं हमारे multitech से, तो नीचे दिए हुए नंबर पर कॉल करके जानकारी को प्राप्त कर सकते हैं और आज अपने डेमो क्लासेस को बुक करा सकते हैं। यदि आपको डेमो क्लासेस अच्छी लगती है, सब कुछ अच्छा लगता है, तो आप कोर्स को ज्वाइन करके हमारे साथ जुड़ सकते हैं। तो फिलहाल चलते हैं टॉपिक के ऊपर और देखते हैं कि कैसे काम करता है USB सेक्शन। तो ये देखिएगा अभी जो मैंने यहाँ पर USB पोर्ट बना रखा है, ये USB पोर्ट है, ये 2.0 का USB पोर्ट है, जिसमें हमें पीछे साइड चार ट्रैक देखने को मिलते हैं। तो आपको मल्टीमीटर से आपको मल्टीमीटर को बीप रेंज पे रखना है सबसे पहले, और उस टर्मिनल में से सबसे पहले एक टर्मिनल, सबसे कोने कोने वाले टर्मिनल को, एक टर्मिनल को ग्राउंड के साथ बीप कराएंगे। जो भी टर्मिनल ग्राउंड के साथ बीप करेगा वो एक टर्मिनल ग्राउंड हो जाएगा। फिर जस्ट उसका अपोजिट साइड वाला लास्ट वाला टर्मिनल हमारा वीसीसी का टर्मिनल होता है, जिस पे वीसीसी वोल्टेज आती है, मतलब पाँच वोल्ट होता है ये। तो कभी कभार तो आपका वीसीसी जो वोल्टेज होगा वो स्टैंड बाई कंडीशन में आ जाता है, मतलब स्टैंड बाय मतलब टीवी को ऑन करने से पहले, रिमोट या उसके पावर बटन के द्वारा ऑन करने से पहले ही जो वोल्टेज बन जाए उसे स्टैंड बाय वोल्टेज कहते हैं। तो स्टैंड बाय वोल्टेज कभी कभार आता है।
तो वो आएगा पाँच वोल्ट। कितना? वो आएगा पाँच वोल्ट। यहाँ पे लिख देता हूँ आप लोगों को पाँच वोल्ट। पाँच वोल्ट से ही यूएसबी चलता है, चाहे किसी भी डिवाइस में लगाओ यूएसबी को हमेशा पाँच वोल्ट ही मिलते हैं, तो पाँच वोल्ट मिलता है। लेकिन आपको मैंने बता दिया कभी कभार स्टैंड बाय कंडीशन मिलता है और कभी कभार रनिंग में। तो अभी जो मेरे सामने ये सर्किट देख रहे हैं ये रनिंग का है, यानी कि जब आपका यूएसबी पर वोल्टेज जो आए, बीसीसी वोल्टेज आए, वो टीवी ऑन करने के बाद आए रिमोट के द्वारा। और पहले आ जा रही है तो वो डायरेक्ट पाँच वोल्ट के स्टैंड बाय कॉल से ही डायरेक्ट आ जाएगी। और यदि टीवी ऑन करने के बाद पाँच वोल्ट आएगी तो वो कैसे आएगी उसी को जानते हैं हम। तो देखिएगा यहाँ पर ये जो वीसीसी का जो पॉइंट है वो ये ट्रैक यहाँ से निकल के एक पी चैनल मॉसफेट के सोर्स टर्मिनल पर जा रहा है, और वहीं उस पी चैनल मॉसफेट का ड्रेन टर्मिनल आप लोग देखेंगे तो वो डायरेक्ट पाँच वोल्ट के कोयल के साथ बीप करेगा। जो पाँच वोल्ट का स्टैंड बाय का जो आपका कोयल होगा उस कोयल के साथ बीप करेगा। वह पाँच वोल्ट इसकी ड्रेन पर आ जाता है, इसकी ड्रेन पर पाँच वोल्ट आ जाता है। वही पाँच वोल्ट इस एच बी आर रजिस्टर के द्वारा पास होके यहाँ पर देखेंगे तो इसकी कलेक्टर पर भी वही पाँच वोल्ट स्टैंड बाय का आ जाता है। यही पाँच वोल्ट इस रजिस्टर से भी पास होकर इस गेट पर भी पाँच वोल्ट स्टैंड बाय आ जाता है। और एन पी एन ट्रांजिस्टर का अगर आप लोग देखेंगे यहाँ पर, ये एन पी एन ट्रांजिस्टर जिसमें कलेक्टर पर पाँच वोल्ट आ रहा है, इसी एन पी एन ट्रांजिस्टर का इमीडिएट टर्मिनल देखेंगे तो आप लोग ग्राउंड है। और ये जो इसका बेस है, ये बेस टर्मिनल इसका देखिएगा एम सी यू से कनेक्टेड है। अब क्या होता है कि जैसे हम टीवी को ऑन करते हैं, टीवी को ऑन करते हैं तो रिमोट या उसके पावर बटन के द्वारा टीवी को ऑन करते हैं तो एम सी यू जो हमारा होता है वो थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट की सप्लाई निकाल कर इसके बेस टर्मिनल को दे देता है। अब जब इसके बेस पर जब 3.3 वोल्ट आती है तो ये एन पी एन ट्रांजिस्टर है, इसका बेस एनेबल हो जाता है। बेस एनेबल होने के कारण कलेक्टर पर जो पाँच वोल्ट था वो इमीटर के साथ कनेक्टेड हो जाता है, जिसके बाद ये पाँच वोल्ट जीरो वोल्ट में बदल जाता है। और यही जीरो वोल्ट यहाँ पर पूरा ये लाइन यहाँ पर जीरो वोल्ट के रूप में चला जाता है। ये रजिस्टर जो जहाँ से पाँच वोल्ट जहाँ से आ रहा था वह पाँच वोल्ट यहीं पर रुक जाता है, ये रजिस्टर पुल अप रजिस्टर बन जाता है और ये पूरा वोल्टेज यहाँ से यहाँ तक का ग्राउंड हो जाता है, क्योंकि यहाँ से वोल्टेज ये पूरा कनेक्टेड होता है कलेक्टर और इमीटर, तो ये वोल्टेज पूरा जीरो वोल्टेज हो जाता है और पाँच वोल्ट यहीं रुक जाता है, जिसके कारण इसके गेट पर भी अब जीरो वोल्ट आता है। और गेट पर जीरो वोल्ट आने के बाद पी चैनल का मॉसफेट का वर्किंग प्रिंसिपल होता है कि ड्रेन पर उसकी सप्लाई दी जाती है और वह सोर्स टर्मिनल से पास आउट होती है, लेकिन तभी वो पास होती है सोर्स से जब उसके गेट पर लो वोल्टेज हो। तो पहले टीवी को ऑन करने से पहले अगर आप लोग देखेंगे तो ये पाँच वोल्टेज रजिस्टर से पास हुआ था, यही पाँच वोल्टेज यहाँ कलेक्टर पर आ गया था और यही पाँच वोल्टेज गेट पर चला गया था। तो गेट पर पाँच वोल्टेज जाने के कारण गेट इसका हाई वोल्टेज था, गेट पर इसके हाई वोल्टेज था। और मैं बार बार बोल रहा हूँ कि पी चैनल का मॉसफेट पर जब इसके गेट टर्मिनल पर जब लो वोल्टेज होगा तभी drain to source supply pass करेगी। और टीवी ऑन करने से पहले यहाँ पर पाँच वोल्ट था।
और गेट पर हाई वोल्टेज होने के कारण ये सप्लाई यहाँ से यहाँ पास नहीं की। अब जैसे हम टीवी को ऑन करते हैं, मैंने आपको बताया कि बेस टर्मिनल पर 3.3 वोल्ट आता है और यहाँ वाला 5 वोल्ट ग्राउंड हो जाता है। ग्राउंड होते ही यहाँ पर ये गेट पर जीरो वोल्टेज होता है, मतलब जीरो वोल्टेज बन जाता है और गेट पर अब लो वोल्टेज हो जाती है। और जैसे गेट पर लो वोल्टेज आती है, ये पाँच वोल्ट स्टैंड बाई के पाँच वोल्ट यहाँ से यहाँ सोर्स टर्मिनल पर स्विच कर जाती है और स्विच करते हैं ये पाँच वोल्ट यहाँ पर रनिंग कंडीशन पर पहुँच जाता है, यानी कि टीवी ऑन होने के बाद यहाँ पर पाँच वोल्ट पहुँच जाता है, जिसके कारण आपके USB पोर्ट को अब नेगेटिव और इसके साथ साथ पॉजिटिव मिल जाता। आपको पता ही है कि हर एक डिवाइस को काम करने के लिए नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों प्रकार की सप्लाई की ज़रूरत रहती है, तो नेगेटिव पॉजिटिव पहुंच जाता। अब जैसे हम किसी डिवाइस को इससे कनेक्ट करते हैं, पेन ड्राइव या अन्य किसी चीज़ के ज़रिए कनेक्ट करते हैं अपने एलईडी टीवी को, तो उस समय उस डिवाइस का डाटा डाटा हमारे एमसीयू तक जाता है। वो ये वाली लाइन जो बीच में जो आपको दो पॉइंट दिखाई दे रहे हैं, यही वो दो पॉइंट है जिनका नाम होता है आर एक्स और टी एक्स, मतलब रिसीविंग और ट्रांसफरिंग डाटा। तो ये दोनों लाइन पर आप लोग देखेंगे तो एक जीरो ओम्स का रजिस्टर लगा होता और इस जीरो ओम्स के रजिस्टर के द्वारा अपना जो डाटा होता है वो डायरेक्ट पास आउट होता है। यहाँ पर किसी प्रकार का कोई वोल्टेज नहीं होता, ये एक सिग्नल होता है, यहाँ पर कभी भी आपको वोल्टेज नहीं मिलेगा। ये सिग्नल यहाँ से जीरो ओम के रजिस्टर के द्वारा एमसी को जाता है। तो ये तो रही इसकी वर्किंग प्रिंसिपल की बात। अब बात आती है कि अगर प्रॉब्लम आती है तो किस तरह से उसको फाइंड करें। तो सबसे पहले यदि आपको इन तीनों में से किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम दिख रही है तो सबसे पहले वर्किंग कर आ, काम, मतलब एक टेक्नीशियन की अगर मैं बात करूं तो सबसे पहले टेक्नीशियन को फिजिकल चेक करना है किसी भी पीसीबी को, चाहे वो किसी भी चीज़ की रिपेयरिंग कर रहा हो। आ, दुनिया में एक छोटा से छोटा पीसीबी से लेकर एक बड़े से बड़े चीज़ों का भी अगर पीसीबी बना रहा है तो सबसे पहले चीज़ होती है रिपेयरिंग की हमारी आँख, मतलब हम सबसे पहले उसको फिजिकली देखेंगे। फिजिकली देखना है कि USB पोर्ट टूटा तो नहीं है, उस पर कोलिजन तो नहीं है। यदि इन सब में से कुछ है तो आप उसको साफ़ करें, या टूटा है तो पोर्ट को बदलें, ठीक है। फिलहाल चेक कैसे करेंगे तो देखेंगे यहाँ पर सबसे पहले आपको ग्राउंड देख लेना है कि ग्राउंड आना चाहिए। टेस्टिंग टेस्टिंग लिखता हूँ यहाँ पे। टेस्टिंग में आपको लिखना करना है, सबसे पहले ग्राउंड चेक कर लेना है। ग्राउंड आ रहा है तो वीसीसी पर वोल्टेज चेक करना है, पाँच वोल्ट वीसीसी आनी चाहिए। वो देख लेना स्टैंड बाई आ रही है या रनिंग आ रही है। रनिंग आ रही है तो ये वर्किंग प्रिंसिपल होता है इसका रनिंग का। आ, साथ ही साथ चलिए आपको अगर ये सर्किट समझ में नहीं आता तो एक बाईपास मेथड भी मैं आपको बता देता हूँ। इसमें आपको सिंपली अपना वीसीसी पिन पर रखकर एक पी चैनल, तीन टर्मिनल के पी चैनल मॉसफेट के सोर्स टर्मिनल से बजा लेना है। यदि बीप कर रहा है वो उस सोर्स के साथ तो वही मॉसफेट इसका मॉसफेट होगा जो कि सप्लाई को स्विच कराएगा।
उस कंडीशन पर आप क्या करेंगे, इसके गेट टर्मिनल पर कहीं से भी 3.3 वोल्ट या कोर वोल्टेज जो बनती है 1.2 वोल्टेज, लेकिन ध्यान रहे वो वोल्टेज जो आप जंपर करेंगे वो हमेशा रनिंग सप्लाई होनी चाहिए टीवी ऑन करने के बाद, या डायरेक्ट आप पाँच वोल्ट स्टैंड बाई की भी उठा के आप यहाँ पर दे सकते हैं, कोई इश्यू नहीं है। तो यहाँ पर पाँच वोल्ट आपको दे देना है, या आप यहाँ पर देना चाहते हैं तो यहाँ पर कोई भी इसके गेट पर रनिंग सप्लाई दे देना है जो कि पाँच वोल्ट से कम हो, कोर वोल्टेज या अन्य जो भी वोल्टेज होंगी जो कि पाँच वोल्टेज से कम होंगी लेकिन रनिंग, तो वो वोल्टेज के गेट पर देते हैं, इसका गेट पर लो वोल्टेज पहुंचेगा और लो वोल्टेज पहुंचने के कारण ये पाँच वोल्ट यहाँ से यहाँ स्विच कर जाएगा और यहाँ पर वो पाँच वोल्ट आपको देखने को मिल जाएगा, वीसीसी आपकी आ जाएगी। फिर आपको क्या करना है, वीसीसी मतलब पॉजिटिव पाँच वोल्ट और नेगेटिव मिल गया तो अब आपको पावर निकाल देना है टीवी में से और मल्टीमीटर को डायोड रेंज पर रखना है और डायोड रेंज पर रखकर एक प्रोब मल्टीमीटर की रेड प्रोब आप ग्राउंड में डालेंगे और वहीं ब्लैक प्रोब से यहाँ पर रखेंगे। यहाँ पर रखकर आप डायोड वैल्यू जब देखेंगे तो सौ से मतलब तीन सौ से ऊपर आनी चाहिए। मतलब ये अगर ग्राउंड टर्मिनल बीप करता है ग्राउंड के साथ, ये दोनों आर एक्स और टी एक्स की लाइन अगर बीप करती है, आर एक्स और टी एक्स यदि बीप कर रही है ग्राउंड के साथ, ग्राउंड के साथ बीप कर रही है तो आपका एम सी यू ख़राब है, ये रिपेयर नहीं होगा, एम सी यू आपका ख़राब है, बोर्ड ही आपको रिप्लेस करना पड़ेगा यदि आर एक्स टी एक्स की लाइन ग्राउंड के साथ बीप कर रही है तो। ये तो पहला चीज़ था। दूसरी चीज़ आपको देखना है यहाँ पर डायोड वैल्यू, डायोड वैल्यू जो आप लोग देखेंगे वह 300 से ऊपर होनी चाहिए, ठीक है। और यदि मानते हैं कि डायोड वैल्यू नहीं आ रही है, डायोड वैल्यू नहीं आ रही है, कुछ भी वैल्यू यहाँ पर आर एक्स टी एक्स पर नहीं दिखा रहा है, तब आपको इस ट्रैक पर लगे हुए ये L V R resistor, zero ohm के रजिस्टर, इनको ढूंढना है, यही ख़राब होंगे सौ परसेंट। यहाँ पर आप इसको जंपर कर देना या दूसरे बोर्ड में से जीरो ओम्स का रजिस्टर को उठा के यहाँ पर लगा देना, आपका जो USB का जो प्रॉब्लम होगा वो सॉल्व हो जाएगा। यदि नहीं हो रहा है, यहाँ पर आपको डायोड वैल्यू मिल रही है, ग्राउंड के साथ आर एक्स टी एक्स बीप नहीं कर रहा, वीसीसी मिल रहा है, ग्राउंड मिल रहा है, फिर भी USB काम नहीं कर रही है, तो आपको डायरेक्ट USB पोर्ट को चेंज करना है, आपकी प्रॉब्लम सौ परसेंट सही हो जाएगी। एक चीज़ और, यदि आपका यहाँ पर जो वैल्यू जो नहीं दिखा रहा था और एल वी आर रजिस्टर को जब आपने चेक किया वो भी सही है, तो आप ट्रैक की ट्रेसिंग कर सकते हैं। और यदि वो इंटरनली ओपन हो चुका है तो भी इसका कोई जुगाड़ नहीं हो सकता, उसमें भी एम सी फॉल्ट है, आप बोर्ड को रिप्लेस करेंगे। सो, उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। यदि वीडियो अच्छी लगी है तो कमेंट में ज़रूर बताना कि कैसी लगी आपको वीडियो। फिलहाल कोशिश करेंगे हम आप लोगों के लिए कि डेली हर एक एक टॉपिक पर आप लोगों के लिए वीडियो लेके आएँ, तो ये हमारी कोशिश रहेगी आप लोगों के लिए। और जब भी वीडियो बनाऊंगा एक चीज़ का बेशक ध्यान रखूँगा कि आपके एक ही वीडियो के अंदर आपका सारा कंसेप्ट क्लियर हो जाए और आपको दूसरी वीडियो देखने की ज़रूरत ना पड़े। तो फिलहाल अभी लेता हूँ इजाज़त, मिलते हैं किसी और वीडियो में।